आज से हम स्टार्ट करते हैं व्यापम के एग्ज़ाम्स और कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए सिनोनिम्स और एंटोनिम्स, ठीक है। तो देखो, पहले ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आपको सिनोनिम बताना है किसका, फ्रैंक का। आपको पता है फ्रैंक यानी क्या होता है? फ्रैंक यानी होता है हाजिर जवाब देने वाला, कोई ऐसा व्यक्ति जो हाजिर जवाब दे, मतलब बिल्कुल सही बात करे, बुद्धिमत्ता वाली बात करे, उसको क्या बोलते हैं, फ्रैंक। आप बोलते हो ना जैसे वो इंसान बड़ा फ्रैंक है, मतलब सीधी बात करता है, तो फ्रैंक यानी क्या होता है, स्पष्ट बात करने वाला, ठीक है। अब ये देखना कैलस, इसमें कैलस का मतलब दिया है। कैलस का मतलब होता है संवेदनहीन, संवेदनहीन जिसको कोई भी मतलब ना हो। इनके मीनिंग याद मत करना, ये उल्टे सीधे दिए हुए हैं, ठीक है, इनको मत देखना, जो मैं बोल रहा हूँ वो याद करना, ठीक है। कैलस का मतलब होता है संवेदनहीन। आप लिख लेना कहीं पर, पॉज करके लिखना वीडियो को, ठीक है, जिससे आपको याद हो जाए। कैलस यानी होता है संवेदनहीन। इसको ऐसे याद कर लो, जो एक साउथ अफ्रीका का बॉलर था जैक कैलस, वो बहुत विकेट लेता था, मतलब वो संवेदनहीन था, उसे किसी से फर्क नहीं पड़ता था, ठीक है। कैलस यानी क्या होता है, संवेदनहीन। कैंडिड यानी होता है हाजिर जवाब देने वाला, जो फ्रैंक नेचर का होता है वही क्या होता है, कैंडिड। बुद्धिमान भी इसको बोलते हैं। तो इसको आपको सिनोनिम मिल गया, समानार्थी शब्द मिल गया। फ्रैंक का क्या होता है, कैंडिड। क्रूल, क्रूल यानी होता है क्रूर व्यक्ति, क्रूर व्यक्ति, ठीक है, जो ऊधम मचाता है, निर्दयी व्यक्ति, जिसमें ये सही दिया हुआ है, ठीक है। क्रूल यानी क्या होता है, निर्दयी या क्रूर भी बोलते हैं, ये वाला क्रूर, ठीक है, क्रूर भी बोलते हैं। सिविल यानी होता है पढ़ा लिखा, विनम्र आदमी, निम्र, विनम्र, नम्र, ठीक है, पढ़ा लिखा व्यक्ति बोलते हैं ना, सिविलाइज्ड है, बहुत ज़्यादा सिविलाइज्ड है, मतलब क्या है, वो पढ़ा लिखा है। सिविल यानी क्या होता है, पढ़ा लिखा होना या विनम्र होना, और जो इंसान पढ़ा लिखा है वही क्या है, विनम्र होता है। अगला देखना टायरेनिकल, टायरेनिकल इसका मतलब होता है हिटलर। क्या होता है, हिटलर। हिटलर कौन था, नाजी था, नाजी सेना का मालिक था, ठीक है, जर्मनी का। तो हिटलर कैसा था, तानाशाह करता था, मतलब एक तरफा शासन अपना बताना। ऐसा व्यक्ति जो अपनी पावर का यूज़ करके एक, एक छत्र राज्य बनाने की कोशिश करता है, उसको क्या बोलते हैं, टायरेनिकल, ठीक है। अभी इस टाइम पर कौन है, वो है किम जोंग है, उसका नॉर्थ कोरिया का, नॉर्थ कोरिया का ना किम जोंग, वो भी कौन है, हिटलर की तरह काम कर रहा है, मतलब तानाशाह है। डेस्पोटिक, इसका मतलब भी क्या होता है, तानाशाह या हिटलर, हिटलर तानाशाह। टायरेनिकल यानी क्या होता है, हिटलर या तानाशाह। डेस्पोटिक का मतलब भी क्या होता है, हिटलर या तानाशाह। इनह्यूमन यानी जो मानवता नहीं करता, अमानवीय, क्या बोलते हैं इनह्यूमन को, अमानवीय। अमानवीय यानी क्या होगा, इनह्यूमन। अनसिविलाइज्ड यानी पढ़ा, वो जो पढ़ा लिखा नहीं है। देखो सिविल यानी क्या होता है, पढ़ा लिखा। अनसिविल यानी क्या है, जो पढ़ा लिखा नहीं है, असभ्य है, गवार है, असभ्य, ये इसमें सही दिखा हुआ है, ठीक है। क्रूल यानी वही आ गया आपका निर्दयी, क्रूर, क्रूल यानी क्या होता है, निर्दयी। अगला देखना ब्रेव, ब्रेव का मतलब होता है बहादुर। क्या होता है ब्रेव का मतलब? बहादुर। वेलिएंट, इसका मतलब भी क्या होता है? बहादुर। वेलिएंट, इसका मतलब भी होता है साहसी, महावीर, बहादुर। ठीक है, तो ब्रेव का सिनोनिम क्या हो जाएगा? वेलिएंट। इसमें देखना टायरेनिकल का सिनोनिम क्या हो जाएगा? डेस्पोटिक। आउट स्पोकन यानी क्या होता है? स्पष्टवादी, सीधा बोलने वाला, फ्रैंक। इसका क्या मतलब होता है? फ्रैंक। तो देखो फ्रैंक के आपके पास तीन मीनिंग हो गए। एक फ्रैंक का मतलब क्या है? फ्रैंक स्पष्ट बोलने वाला। कैंडिड का मतलब भी क्या होता है? स्पष्ट बोलने वाला। और आउट स्पोकन का भी मतलब क्या हो गया? स्पष्ट बोलने वाला। एलोक्वेंट, एलोक्वेंट यानी होता है भावपूर्ण, जो भाव से भरा होता है। एलोक्वेंट, एलोक्वेंट यानी क्या होता है? भाव से भरा हुआ। ऑनेस्ट यानी क्या होता है? ईमानदार। ये तो पता होगा सबको, वह ऑनेस्ट व्यक्ति है, ईमानदार व्यक्ति है। ग्लूमी, अगला मीनिंग है आपका ग्लूमी, इसका मतलब होता है दुख। क्या मतलब होता है इसका? दुख। डिप्रेसिंग, डिप्रेस यानी क्या होता है? वही तनाव होना, दुख में होना। डिप्रेस हो गया तो मतलब क्यों हो जाते हैं डिप्रेस? जब हम दुख में होते हैं। तो इसका सिनोनिम क्या है? डिप्रेसिंग है। ग्लूमी का सिनोनिम क्या है? डिप्रेसिंग है। अनहेल्दी मतलब अस्वस्थ। अनहेल्दी, हेल्दी यानी क्या होता है? स्वस्थ। और अनहेल्दी यानी क्या हो जाएगा? अस्वस्थ, जो बीमार है। अनक्लियर, क्लियर यानी होता है साफ, और अनक्लियर यानी क्या हो जाएगा? जो साफ नहीं है, अस्पष्ट। क्लियर यानी होता है स्पष्ट, अनक्लियर यानी क्या होता है? अस्पष्ट। सफरिंग यानी होता है पीड़ित, कष्ट। बोलते हैं ना जैसे आप एप्लीकेशन लिखते थे ना बीमार होने की, I am suffering from fever, मैं बुखार से क्या हूँ? पीड़ित हूँ। तो सफरिंग यानी क्या होता है? पीड़ित। अगला देखना फ्रीडम, फ्रीडम यानी होती है स्वतंत्रता। डिसहारमनी, डिसहारमनी होता है यानी असमंजस्य, यानी कंफ्यूजन, असमंजस्य या कंफ्यूजन, यानी अब कंफ्यूजन को क्या बोल दूं मैं, असमंजस्य होता है। आपको हिंदी पता होगी, बहुत हिंदी हिंदी पढ़ते हो आप, ठीक है, तो पता होगा। डिसहारमनी यानी क्या होता है? असमंजस्य। डिस्कॉर्ड यानी होता है झगड़ा। डिस्कॉर्ड, एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड यानी झगड़े की वस्तु। एक ईडियम आता है आपका, कहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, ठीक है। यदि एक एप्पल है और बहुत सारे मरीज हैं तो वो आपस में लड़ मर जाते हैं, ठीक है। तो एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड यानी क्या होता है? झगड़े की वस्तु, ठीक है। डिस्कॉर्ड यानी क्या होता है? झगड़ा। टायरेनी, टायरेनी यानी वही निरंकुश, ये था ना आपका टायरेनिकल था, यहाँ पर टायरेनिकल था यानी हिटलर, निरंकुश, तानाशाह। तो ये टायरेनी यानी भी क्या हो जाएगा? निरंकुशता यानी तानाशाही। इंडिपेंडेंस यानी क्या होता है? स्वतंत्रता। तो फ्रीडम का सिनोनिम क्या हो जाएगा आपका? इंडिपेंडेंस हो जाएगा, ठीक है। अगला देखना, टिमिड, टिमिड यानी होता है कायर। टिमिड यानी क्या होता है? कायर व्यक्ति। कायर व्यक्ति को क्या बोलते हैं हम? टिमिड बोलते हैं, ठीक है। जो कायर है, जो डरता है, उसको क्या बोलते हैं हम? टिमिड बोलते हैं, ठीक है। टिमिड का क्या हो जाएगा? देखो सिनोनिम, क्रूल यानी क्या होता है? मतलब बेकार आदमी, कमीना व्यक्ति, ठीक है। क्रूर यानी क्या होता है? बेकार व्यक्ति, क्रूर, ठीक है, जो तीसरी बार आ रहा है मीनिंग। फूलिश यानी होता है बेवकूफ़, फूल होता है ना, फूल यानी क्या होता है? बेवकूफ़। फूलिश यानी भी क्या होता है? बेवकूफ़। काम यानी होता है शांत, जो आराम करता है, क्या होता है काम यानी? शांत। काम यानी होता है, बोलते हैं कीप काम यानी शांत रहो, शांति बनाए रखो। कावर्डली यानी होता है डरपोक, कावर्ड है वो, बहुत ज़्यादा कावर्ड यानी क्या है? डरपोक है। अगला देखना कॉन्सिक्वेंस, इसको क्या पढ़ेंगे हम? कॉन्सिक्वेंस यानी होते हैं परिणाम। कॉन्सिक्वेंस यानी क्या होता है? परिणाम। कवर, कवर यानी होता है कवर करना, कवर चढ़ाते हो ना, कॉपियों पे कवर चढ़ाते हो, ढाक देना, ढक देना, कवर यानी क्या होता है? ढक देना। रिजल्ट यानी क्या होता है? परिणाम। तो कॉन्सिक्वेंस का सिनोनिम क्या हो गया आपका? रिजल्ट हो गया, ठीक है। सीक्वेंस यानी होता है क्रम, सीक्वेंस यानी क्या होता है? क्रम। नहीं बोलते जैसे इसको, इन किताबों को है ना सीक्वेंस में जमा दो, मतलब इंग्लिश इंग्लिश की एक तरफ रख दो, रख दो और गणित गणित की एक तरफ रख दो, तो सीक्वेंस यानी क्या होता है? क्रम। फेल, फेल यानी क्या होता है? अस फॉल है, sorry, F A double L, fall यानी क्या होता है? गिरना, ठीक है। The cat sorry he fell into the river, fall की सेकेंड फॉर्म होती है fell, he fell into the river, वह पानी में गिर गया, तो फॉल यानी क्या होता है? गिरना। अगला देखना कपल, कपल का मतलब होता है दो, दो व्यक्ति, जैसे कोई प्रेमी और प्रेमिका है तो उन दोनों को मिला के हम क्या बोलते हैं कि वो कौन है? कपल हैं। कोई पति पत्नी है तो उन दोनों को भी मिला के क्या हम बोलेंगे? कपल बोलेंगे। तो कपल का मतलब होता है दो, ठीक है। फ्यू का मतलब होता है कुछ, कुछ लोगों के लिए। सम का मतलब भी क्या होता है? कुछ व्यक्ति या पानी के लिए। काउंटेबल नाउन के लिए भी सम का प्रयोग किया जाता है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी सम का प्रयोग किया जाता है। फ्यू का प्रयोग किया जाता है काउंटेबल नाउन के साथ और मेनी का भी प्रयोग किया जाता है काउंटेबल नाउन के साथ। देख लेना, लिख लेना, सम का प्रयोग किया जाता है काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों नाउन के साथ। फ्यू का किया जाता है केवल काउंटेबल नाउन के साथ और मेनी का भी किया जाता है केवल काउंटेबल नाउन के साथ। अगला देखना न्यूट्रिशियस, न्यूट्रिशियस जो आप न्यूट्रिशियस यानी होता है पोषण, पोषण होता है, पोषित। क्या होता है? न्यूट्रिशियस यानी पोषित होता है, पोषण, ठीक है। सेहत, न्यूट्रिशियस यानी सेहत होता है। स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग यानी क्या होता है? ताकतवर। तो ये इसका सिनोनिम होगा क्या? इसका मतलब है सेहत, इसका मतलब है स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग यानी ताकतवर नहीं होगा। बेनिफिट, इसका मतलब होता है फ़ायदा, आपको कितने रुपए का बेनिफिट हुआ या आपको एक्सरसाइज करके क्या बेनिफिट हुआ, क्या सुधार हुआ, क्या फ़ायदा हुआ। बेनिफिट यानी क्या होता है? फ़ायदा। हेल्थ, हेल्थ यानी होता है स्वास्थ्य, स्वास्थ्य, हेल्दी, हेल्थ यानी क्या होता है? स्वास्थ्य। और हेल्दी यानी होता है स्वस्थ। अब दोनों में अंतर क्या है भैया, हेल्दी और हेल्थ में? देखो हेल्थ है आपका नाउन, हेल्थ क्या है? नाउन। और हेल्दी क्या है आपका? हेल्दी है आपका एडजेक्टिव। कैसे पता चलेगा कि हेल्दी एडजेक्टिव है और हेल्थ क्या है आपका नाउन है? तो देखना जरा, मैंने लिखा हेल्थ को क्या बोलते हैं? स्वास्थ्य। मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि आपको एडजेक्टिव और अगर नाउन पहचाना है, पहचानना है तो आप कैसे पहचानोगे? लड़का ले लो आप, बॉय, ठीक है, बॉय यानी लड़का, इसको ले लो, इसके पहले लगा के देख लो। अच्छा, अगर मैं बोलूं कि वह एक स्वास्थ्य लड़का है, वह एक, ऊपर लिख देता हूं, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य लड़का है, क्या ये सही है क्या? देखो वह एक स्वास्थ्य लड़का है, इंग्लिश में लिखता हूं ही is a health, ऊपर लिख देता हूं इसको, he is a health boy, he is a health boy. क्या ये सही है क्या? नहीं है क्या? अच्छा ये लिख दूं मैं, वह एक स्वस्थ लड़का है, स्वस्थ, ये सही है आपका, वह एक स्वस्थ लड़का है। तो स्वस्थ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हेल्दी। अगर इसको लिख दूं मैं he is a healthy boy, तो अब ये सही है। तो ये अंतर होता है। तो देखो ना, ये न्यूट्रिशियस है, कहाँ था ये न्यूट्रिशियस, जिन भी शब्द में लास्ट में आई ओ यू एस लगता है तो ये एडजेक्टिव हो जाती है। तो आपको क्या लगाना पड़ेगा? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव का सिनोनिम भी क्या होगा आपका? एडजेक्टिव होगा। अगला देखना, थ्रेटिकल, थिएट्रिकल, थिएट्रिकल। देखो थिएटर यानी क्या होता है, जो आप सिनेमा पिक्चर देखने के लिए जाते हो, ठीक है, तो उसी से शब्द बना है थिएट्रिकल, ठीक है। थिएट्रिकल यानी क्या होता है? मज़ेदार, आनंद, उत्तेजित हो जाते हैं जिसको देखो, शानदार लगता है, ठीक है। ये क्या होता है? थिएट्रिकल। जो मूवी दबंग थ्री देख के आपको कैसा उत्साहित हो जाते हो ना, तो वही क्या होता है? थिएट्रिकल। ये देखना थ्रिलिंग, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा थ्रिलिंग। थ्रिलिंग यानी भी क्या होता है? सस्पेंस वाली, मज़ेदार, जिज्ञासक वाली पिक्चर, उत्तेजित कर देने वाली पिक्चर, कहते हैं ना थ्रिलर मूवी। जैसे कॉमेडी मूवी होती है, ऐसी क्या होती है? सस्पेंस मूवी होती है, ऐसी क्या होती है? थ्रिलर, जिसमें एक्शन वगैरह सब होता है। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? थ्रिलर। हिस्टोरिक यानी होता है हिस्ट्री, ऐतिहासिक। हिस्टोरिक यानी क्या होता है? ऐतिहासिक, सॉरी हिस्टोरिक नहीं है ये, हिस्ट्रियोनिक है, काल्पनिक, मनगढ़ंत। हिस्ट्रियोनिक, हिस्ट्रियोनिक, हिस्ट्रियोनिक यानी क्या है? काल्पनिक। हिस्ट्रियोनिक यानी क्या होता है? काल्पनिक। डेलिकेट यानी होता है कोमल, सॉफ्ट।
कोमल, ठीक है, इसमें वैसे लिखा हुआ है डेलिकेट यानी क्या होता है कोमल, कोमल, और डिलीशियस यानी क्या होता है स्वादिष्ट। ये सारे के सारे इसमें मीनिंग दिए हैं। अगला देखना, लॉयल, लॉयल है ना होता है वफादार। ये तो कई बार बोलते हैं, लड़का लड़की से बोलता है तुम मेरे लिए लॉयल नहीं हो, लड़की लड़के से बोलती है कि तुम मेरे लिए लॉयल नहीं हो, मतलब क्या नहीं हो, वफादार नहीं हो। लवर यानी क्या होगा, प्रेम करने वाला। देखो लॉयल का मतलब है वफादार, ठीक है, लवर का मतलब होता है प्यार करने वाला। क्रूल यानी पांचवी बार आ गया, ये रट जाना चाहिए, कल पूछूंगा नहीं बताया तो मैं डंडा मारूंगा, याद रखना। चीट यानी होता है धोखा देना, बोलते हैं ये तो सब लोगों सबको पता होगा, चीट यानी क्या होता है धोखा देना, ठीक है। फेथफुल, फेथफुल यानी भी क्या होता है लॉयल, वफादार। जैसे जानवर की बात करें कि कुत्ता एक वफादार प्राणी है, तो the dog is a faithful animal. तो फेथफुल का ये लॉयल का सिनोनिम क्या हो जाएगा, फेथफुल हो जाएगा। Thank you.